Hello friends, Competition Community में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम देखते हैं environment and science and technology के कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों को जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखते हैं आज के क्वेश्चन में सबसे पहला फर्स्ट क्वेश्चन आप देख रहे हैं यहाँ पे, चिपको आंदोलन के प्रणेता कौन है? Who is the leader of Chipko movement? Options are Medha Patkar, M S Swaminathan साहब, सुंदरलाल बहुगुणा साहब, डॉक्टर सलीम अली। ठीक है, तो यहाँ पे आप ये जो चार ऑप्शन देख रहे हैं ये आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से चारों से रिलेटेड फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पहले इस क्वेश्चन को डील करते हैं। चिपको आंदोलन क्या था? बेसिकली एक पर्यावरण आंदोलन था। चिपको मूवमेंट मतलब एक एनवायरमेंटल मूवमेंट था जो बेसिकली उत्तराखंड में ये चला था। ठीक है, जिसमें कि हम जो वृक्ष की पेरीफेरी या वृक्ष का जो ट्रंक होता है यानी उसका जो मुख्य तना होता है उसको प्रतीकात्मक रूप से गले लगाकर एक मैसेज देते थे कि ये इंपॉर्टेंट है, ये environment के लिए इंपॉर्टेंट है और इसका हमको महत्व समझना होगा। तो ये प्रतीकात्मक मैसेज दिया गया था चिपको आंदोलन यानी वृक्ष से चिपक कर। तो इसे जो इनिशिएट किया था सुंदरलाल बहुगुणा साहब ने इनिशिएट किया था, इस पॉइंट को याद रखना। सुंदरलाल बहुगुणा साहब का योगदान है चिपको मूवमेंट में। दूसरा बाकी ऑप्शन देख रहे हैं मेधा पाटकर, इनका योगदान था नर्मदा बचाओ आंदोलन से। ठीक है, तीसरा दूसरा ऑप्शन है यहाँ पे डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन साहब, ये भारत में हरित क्रांति के जनक हैं, father of green revolution in India. ठीक है, या Indian father of green revolution कह सकते हैं डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को। ओवरऑल कहा जाए ग्रीन रिवॉल्यूशन के फादर कौन है, तो कौन है? डॉक्टर नॉर्मन बोरलॉग। ठीक है, ये क्या है इन जनरली जो है ये क्या है भारत में नहीं, इन जनरली क्या है आपके हरित क्रांति के पिता हैं। कौन? डॉक्टर नॉर्मन बोरलॉग और doctor M S Swaminathan Indian father of green revolution है। ठीक है, दोनों के संयुक्त प्रयास से ही भारत में हरित क्रांति आई थी। कब आई थी? 1966 से लेकर 67 के दौर में ये प्रारंभ हुआ था। ये ऑब्वियसली ये समय आप जान रहे हैं, ये हॉलीडे पीरियड या हम कहते हैं, आ, ये जो योजना अवकाश का काल चल रहा था, इसके बाद जो है क्रमिक रूप से भारत में गेहूं का प्रोडक्शन बढ़ गया। खासकर उत्तर के, उत्तर भारत के कुछ राज्यों में, जैसे कि हम देखते हैं हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, आ, उत्तर प्रदेश और दिल्ली एनसीआर के क्षेत्र और इवन महा, जो है मध्य प्रदेश का भी कुछ क्षेत्र इसमें आया था, जिसमें आप देखते हैं हरित क्रांति के कारण जो है गेहूं की पैदावार बढ़ गई और भारत क्या है फूड ग्रेन सस्टेनेबिलिटी, खाद्यान्न में आत्मनिर्भर हो गया। ठीक है, और अभी तो हम भारी बड़ी मात्रा में क्या करते हैं अभी एक्सपोर्ट करते हैं। तो वो ये वो समय था जब हमको गेहूं आ, जो है आपको आयात करना पड़ा था, इंपोर्ट करना पड़ा था वीट को, यूएसए से हमने किया था। तो ये बात सभी को क्लियर हो गया। अच्छा, चौथा ऑप्शन क्या बचा हुआ है? डॉक्टर सलीम अली। डॉक्टर सलीम अली स-, सर का जो है संबंध है, ये बेसिकली केरल में एक मूवमेंट चला था, शांत घाटी मूवमेंट या साइलेंट वैली मूवमेंट या शांत घाटी आंदोलन, ठीक है। तो यहाँ उससे रिलेटेड क्या है, केरल, केरल के जो लोकल पीपल हैं, लोकल लोग और डॉक्टर सलीम अली ने जो है यहाँ पे शांत घाटी आंदोलन चलाया था। डॉक्टर सलीम अली को भारत में पक्षी विज्ञान के जनक कहा जाता है, फादर ऑफ ऑर्निथोलॉजी, ठीक है। तो ये ऑप्शन सफिशिएंट है आप सभी के लिए और इंपॉर्टेंट फैक्ट। चलो आगे हम बढ़ते हैं। तो पहला क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा आपका, सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, यहाँ पे दिया हुआ है भारतीय वन्य जीव संस्थान स्थित है, wild institute of India is located, again very important question. New Delhi, Shimla, Dehradun या भोपाल, चार ऑप्शंस दिए हुए हैं। तो डब्ल्यू आई आई कहते हैं wild life institute of India, तो ये बेसिकली कहाँ पे है, ये उत्तराखंड के देहरादून में है। तो C is the right answer, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखना है। Wild life institute of India, ठीक है, ये आपका देहरादून में है। और एक और चीज़ आप जानते होंगे, जो I S F R report publish की, की जाती है, India state of forest report, I S F R, कौन करता है? फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया करता है। तो फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया का भी हेडक्वार्टर कहा जाएगा तो सेम आपका देहरादून है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना है। भारतीय वन सर्वेक्षण क्लियर हो गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम देखते हैं ओजोन परत मुख्यतः कहाँ स्थित रहता है? ट्रोपोस्फियर, यानी कि यहाँ पे देख रहे हैं ट्रोपोस्फियर, स्ट्रेटोस्फियर, मेसोस्फीयर और आयनोस्फीयर। हिंदी में हम कहें तो ये क्या है आपका क्षोभ मंडल, ठीक है, ये क्या है समताप मंडल, ये है मध्य मंडल और लास्ट है क्या है आयन मंडल, ठीक है, यहाँ पे ध्यान रखना है। तो ओजोन परत पूछा है तो सबसे पहले आपको यहाँ पे ये समझना होगा, मैं एटमॉस्फेयर का लेयर आपको बता देता हूँ। देखो ये हमारी पृथ्वी है, पृथ्वी से जैसे ऊपर चल जाते हैं तो इसके बाद अलग-अलग लेयर्स आ जाते हैं, इस प्रकार अलग-अलग लेयर आ जाएंगे, ठीक है। तो पृथ्वी की सतह से अगर हम सीधा 18 किलोमीटर आसपास तक चलते हैं तो ये आता है आपका क्षोभ मंडल, ठीक है, क्षोभ मंडल या फिर हम कहते हैं ट्रोपोस्फियर, ठीक। उसके बाद इसे एक, एक ट्रिक है मैं बता देता हूँ, ट्रिक के बेस पे आप याद रख सकते हैं, यहाँ पे लिख देता हूँ, that is T S M T E, ठीक है, troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere, exosphere. क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्यमंडल, तापमंडल, बहिर्मंडल। क्षोभ, स, म, ता, ब, ठीक है, इस प्रकार याद रख सकते हैं। तो क्षोभ मंडल ये हो गया। उसके बाद देखते हैं आपका समताप मंडल, उसके बाद हम देखते हैं, अ, मध्य मंडल, उसके बाद हम देखते हैं मध्य मंडल के बाद देखो स म, उसके बाद ताप मंडल, और ताप मंडल के बाद ऊपर जो आएगा वो आपका बहिर्मंडल, ठीक है। ये बात ध्यान रखना, तापमंडल मध्य मंडल के बीच में आयन मंडल मिलता है। आयन मंडल एक्चुअल में एक उपमंडल है, उपभाग है, अलग से खुद अपना कोई स्फीयर नहीं बनाता है ना, जो तापमंडल का और मध्य मंडल के बीच में पाया जाता है। तो बेसिकली आपको यहाँ पे दो टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन पहले डील कर रहे थे ओजोन परत कहाँ मिलता है, उसके बाद हम सेकंड वाले में आएंगे। तो ओजोन परत एक्चुअल में देखा जाए, ओजोन का फॉर्मूला आपको पता है ओ थ्री, ठीक है। तो ओजोन जो पाया जाता है ये दो टाइप का होता है, एक होता है गुड ओजोन, एक होता है बैड ओजोन। एक अच्छा ओजोन है, एक खराब ओजोन है। अच्छा ओजोन कौन है? समताप मंडल में जो क्या है ओजोन परत बनाता है। ओजोन परत इस प्रकार कोई ठोस परत नहीं है, वो गैसों की जो कंसंट्रेशन है, गैसों की जो सांद्रता या सघनता है वो बहुत ज़्यादा होती है, जिसके कारण सूर्य की किरणें, किरणों पर क्या होती है, अल्ट्रावायलेट रेस होती है। अल्ट्रावायलेट रेस को क्या करती है, यानी पराबैंगनी किरणों को ये लगभग लगभग 99% क्या कर लेती है, इसे फिल्टर कर देती है उन अल्ट्रावायलेट किरणों को। कौन कौन सी होती है, अल्ट्रावायलेट ए, बी और सी को, है ना। तो सभी के सभी हानिकारक नहीं होते, तो फिलहाल जो हानिकारक अल्ट्रावायलेट रेस को क्या करती है, फिल्टर कर लेती है 99%। और इस प्रकार ये क्या है, पृथ्वी के ऊपर एक सुरक्षा कवच बनाती है, एक अम्ब्रेला टाइप का पूरा कवच बनाता है, जिसके कारण हमको, हम इसे क्या कह देते हैं, ओजोन परत कह देते हैं, ओजोन लेयर कह देते हैं। ये बात क्लियर हो गया। तो ये ओजोन परत जो है पाया जाता है, ओजोन गैस का कंसंट्रेशन ज़्यादा होना चाहिए, तो 90% ओजोन कहाँ मिलता है, समतापमंडल या स्ट्रेटोस्फीयर में है, ठीक है। तो मुख्यतः कहाँ पाया जाता है, तो इसका कहा जाए तो स्ट्रेटोस्फीयर समतापमंडल। लेकिन 10% ओजोन कहाँ पाया जाता है, क्षोभ मंडल में भी पाया जाता है। अब मैं आपको बताया हूँ, इसमें कह रहा हूँ कि एक गुड है एक बैड है, उसका कारण क्या है, चूंकि ये क्या है, सुरक्षा कवच दे रहा है इसलिए गुड ओजोन है। भाई उस दोनों का फॉर्मूला तो सेम है ना। तो यहाँ पे एक सुरक्षा कवच ओजोन परत बना रहा है इसलिए गुड ओजोन है, लेकिन जो क्षोभ मंडल में यानी कि ट्रोपोस्फियर में जो ओजोन मिलता है ये क्या करता है, ये अपने आप में क्या है, greenhouse gas है, जो पृथ्वी का तापमान बढ़ाने में क्या करता है, मदद करता है। तो ज़्यादा greenhouse gas का एमिशन बढ़ जाएगा, ज़्यादा greenhouse gas यहाँ हो जाएंगे तो पृथ्वी का औसत तापमान बढ़ने लगेगा, जिसके कारण ग्लेशियर्स वगैरह पिघलने लगेंगे, जो उसका नेगेटिव इम्पैक्ट होगा, क्लाइमेट चेंज होने लगेगा, जलवायु परिवर्तन होने लगेगा। तो ये बात क्लियर हो गया।
तो ये आप देख रहे हैं कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। लेकिन दोनों जगह ओजोन मिलता है, याद रखना, क्षोभ मंडल में 10% और बाकी 90% आपका समताप मंडल में। दूसरा टाइप का क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, पृथ्वी की सतह से ऊपर जाएंगे तो मंडल को अलग-अलग जो स्फीयर हैं उनको आप सही सीक्वेंस में अरेंज करिए। ये भी एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो टी एस एम टी से याद रख सकते हैं, क्षोभ समताप, ठीक है। तो यहाँ पे इस बात को ध्यान रखना है। चलो आगे मूव करें, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो अगला है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मैंने बताया था मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का संबंध है ओजोन परत से लेकर, ओजोन परत के संरक्षण से संबंधित, जो ओजोन परत को नुकसान पहुंचा रहे हैं ऐसे कारकों के प्रयोग निषेध करना या कम करना, उससे संबंधित है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। तो तीन मुख्यतः ओजोन परत से लेकर क्या है आपके सम्मेलन है, मैंने पहले भी बताया था, एक है वियना सम्मेलन, है ना, वियना ऑस्ट्रिया की राजधानी है। दूसरा है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो बेसिकली कनाडा में है, मॉन्ट्रियल, मॉन्ट्रियल। और तीसरा हम देखते हैं किगाली समझौता, किगाली एग्रीमेंट। ये तीनों ही चीज़ें याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है ओजोन परत से लेकर। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का ओजोन परत के क्षय को रोकना, पिछली क्लास में हमने बताया था ग्लोबल वार्मिंग तो क्योटो प्रोटोकॉल, ठीक है। चलो अब आप देखते हैं तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक है, फर्स्ट वन। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, इनमें से कौन सा वृक्ष पर्यावरण का संकट है? बहुत फेमस क्वेश्चन है, कई बार पूछा जाता है। सबके सब तो पौधे हैं तो फिर पर्यावरण का दुश्मन कैसे हो सकते हैं, है ना। Which of the following tree is the enemy of environment. तो यहाँ पे ऑप्शंस दिए हुए हैं बबूल, अमलतास, नीम और यूकेलिप्टस। तो ध्यान रखना यूकेलिप्टस को नीलगिरी भी कहा जाता है, तो नीलगिरी भी कहा जाता है, याद रखना। नीलगिरी को या यूकेलिप्टस को पर्यावरण का शत्रु कहा जाता है। D is the right answer. उसका कारण क्या है, देखिए जैसे ये नीलगिरी का पेड़ है, ये क्या है, जमीन पे है, तो इसकी जो जड़ें होती हैं ये जड़ों क्या है बहुत दूर तक फैली होती हैं। और जैसे इसके आसपास कोई दूसरा पौधा भी ग्रो कर रहा है, ये फिर ये और ये ग्रो कर रहे हैं, है ना, आसपास दो तीन चार और ट्री ग्रो कर रहे हैं, पौधे ग्रो कर रहे हैं। तो ये क्या करता है, इनके हिस्से का भी पानी और इनके हिस्से का भी जो पोषण पदार्थ है, पोषक तत्व है, ये क्या कर लेता है, खींच लेता है। कौन? ये आपका नीलगिरी का पौधा। तो पानी की कमी के कारण ना ये ग्रो कर पाता है, ना ये, ना ये, ना ये, ठीक। तो इस प्रकार हम देखते हैं जहां पे पांच ट्री होना चाहिए वहां पे क्या करता है, खुद ही अपना एक और ट्री ग्रो कर लेगा और ये बाकी को ग्रो नहीं करने देगा। तो इधर मान लो एक ट्री और ग्रो कर देगा तो फिर इसको भी और फैलने लगेगा, इसकी जड़ें इधर ग्रो किया तो इसकी जड़ें भी फैलने लगेगी। मतलब क्या है, वहां पे वो एक प्रकार का बाकी पर डोमिनेंट हो जाता है, प्रभावी हो जाता है। तो इसी कारण हम कहते हैं कि ये विविधता को, डाइवर्सिटी को बढ़ाने में क्या करता है, ये रोकता है। डाइवर्सिटी को बढ़ाने से रोक रहा है, इसलिए हम कहते हैं इसे पर्यावरण का दुश्मन कहते हैं। क्यों रोक रहा है? क्योंकि अतिरिक्त पानी और पोषक तत्वों को ये सक कर लेता है, इसके हिस्से का भी और दूसरे आसपास के दूसरे पौधों का हिस्से का भी ये कंज्यूम कर लेता है, उसको खपत कर लेता है, इसलिए इसको दुश्मन कहा जाता है। ठीक है, ये बात सभी को समझ में आ गया। चलो, तो इसका आंसर डी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप स्क्रीन पे देखेंगे, ओजोन परत संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो यहाँ पे देखते हैं कि 16 सितंबर, 5 जून, 23 मार्च और 21 अप्रैल। तो एवरी ईयर ऑन 16 सितंबर को हम ओजोन परत संरक्षण दिवस मनाते हैं। क्यों मनाते हैं अगर इसमें समझेंगे, क्योंकि ओजोन परत से संबंधित जो महत्वपूर्ण एक जो सम्मेलन है, यही इसी 16 सितंबर को ही क्या है जो है उसको जो है लागू किया गया था, वो सम्मेलन हुआ था। इसलिए हम देखते हैं कि ये ओजोन परत संरक्षण दिवस क्या है, एवरी ईयर 16 सितंबर को मनाया जाता है। क्लियर हो गया। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप स्क्रीन पे देखिए, दैट इज भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? 1972, 80, 1970 या 1975। तो ध्यान रखें फ्रेंड्स, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप पूरे भारत में जो national park, wild life sanctuary यानी राष्ट्रीय उद्यान, वन्यजीव अभ्यारण्य, वैसे हम देखते हैं और अलग-अलग प्रकार की क्या है, जैसे समुदाय रिजर्व, ठीक है, कम्युनिटी रिजर्व, संरक्षण रिजर्व, ठीक है, इस प्रकार जो प्रोटेक्टेड एरिया देखते हैं, तो प्रोटेक्टेड एरिया की जो शुरुआत की गई थी, एक महत्वपूर्ण एक्ट था जिसमें हम देखते हैं 1972 वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कहते हैं, जिसके तहत नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जैसे कंसेप्ट लाए गए थे और इसे एक आधिकारिक दर्जा मिला था। ये भी इंदिरा गांधी गवर्नमेंट के समय में 1970 के डिकेड में हुआ था, वर्ष था 1972। तो अभी जितना भी भारत में नेटवर्क देखते हैं national park, wild life sanctuary का, ये वही है। बाद में, बाद के वर्षों में क्या है, अभी वर्ष 2000, अ, जो है 5 के आसपास जो है इसमें अमेंडमेंट किया गया, समुदाय रिजर्व, संरक्षण रिजर्व जैसे नए नए कंसेप्ट लाए गए। ठीक है, तो फिलहाल इसका आंसर क्या है आपका 1972। इसको संरक्षण करने से फायदा क्या होगा, वो एरिया क्या है, प्रोटेक्टेड हो जाएगा, कवर हो जाएगा, संरक्षित हो जाएगा, आरक्षित भी हो जाएगा, जिसके कारण हम देखते हैं कि उन एरिया में जो एनिमल और प्लांट को क्या है, सुरक्षा मिल जाएगी। तो संरक्षण की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, तो 1972 याद रखिएगा आप। क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। अच्छा, बाकी ऑप्शंस भी इसमें देखेंगे तो 1980 में भी एक क्या है, फॉरेस्ट एक्ट आया था। ठीक है, तो फिलहाल हमको फिलहाल 1972 को ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जैविक एवं अजैविक संगठनों के मध्य माध्यम यानी इंटरमीडिएट का कार्य करता है। ये क्वेश्चंस को बहुत एक कंसेप्चुअली तरीके से हम सॉल्व कर सकते हैं, बहुत आसान सा प्रश्न है, है ना। ऑप्शंस क्या है? पैरासाइट, प्रोड्यूसर, जो है कंज्यूमर या ऑल ऑफ द एबव। ठीक है, तो यहाँ पे देखेंगे जैविक और अजैविक, जिसमें जीवन होता है उसे जैविक कहते हैं, बायोटिक कहते हैं, जिसमें जीवन नहीं होता उसे अजैविक कहते हैं। तो क्या होता है, देखो मैं एक एग्जांपल बता रहा हूं और उसके बाद आसानी से आप आंसर कर लोगे। जैसे कि क्या होता है, इकोसिस्टम होता है, जानते हैं ना, पारिस्थितिक तंत्र। पारिस्थितिक तंत्र में जैविक और अजैविक दोनों चीजों को गिन लिया जाता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखना है। और दोनों के बीच में क्या इंटर रिलेशन है, क्या इस प्रकार का अंतर संबंध है, है ना, उसको क्या है, हम वो जो रिलेशन बनाते हैं, जो सिस्टम या तंत्र का निर्माण करते हैं, उसे हम कहते हैं पारिस्थितिक तंत्र, और उसका जो अध्ययन करते हैं उसे हम इकोलॉजी कह देते हैं या पारिस्थितिकी कह देते हैं। अब ये जो जैविक अजैविक के बीच जो इंटरमीडिएट का काम करता है, तो समझो एक हरा पौधा, सभी हरे पौधे उत्पादक होते हैं, तो मैं ले लेता हूं कि पौधे, ठीक है, हरे पौधे लिख दिया यहाँ पे। हरे पौधे को कौन खाता है? मान लो कोई भी एक छोटी सी, जैसा हम कह देते हैं, मान लो बकरी खाती है, ठीक है। बकरी को कौन खाता है? मान लो हम देखते हैं लोमड़ी शिकार करता है, ठीक है, और लोमड़ी का शिकार मान लो यहाँ पे शेर करता है, ठीक है, लायन करता है। तो आप यहाँ पे देखते हैं हरे पौधे, हरे पौधे को ये, ये क्या कहलाते हैं, इनको कहा जाता है उत्पादक, इनको कहा जाता है उत्पादक या प्रोड्यूसर, या हम उसे environment के लैंग्वेज में टी वन कहेंगे, ठीक है। वैसे क्या होता है, ये होता है उत्पादक को जो खाता है उसे कहते हैं प्राथमिक उपभोक्ता, प्राइमरी कंज्यूमर, ठीक है, और इसे हम कहते हैं T two, primary consumer, PC लिख दिया मैंने। इसके बाद देखते हैं तीसरा है क्या है, जो प्राथमिक उपभोक्ता को खाता है उसे क्या कहते हैं, द्वितीयक उपभोक्ता कह देते हैं, इसे हम कह देते हैं टी थ्री, ठीक। और जो लास्ट में होता है उसे तृतीयक भी कह सकते हैं चाहे तो, यहाँ पे जो अंतिम होता है तो, लेकिन यहाँ पे एक कॉमन वर्ड हम यूज कर सकते हैं, जो लास्ट होता है उसे टॉप कंज्यूमर या शीर्ष उपभोक्ता कहते हैं, ठीक। अब यहाँ पे समझिए कि ये जो क्वेश्चन में आपको ये कंसेप्ट पहले समझ लीजिए, आंसर खुद ब खुद निकाल लेंगे, है ना। आप इसे क्या कहेंगे, टी फोर कहेंगे। तो क्या होता है कि जो इकोसिस्टम में हरे पौधे होते हैं, हरे पौधे क्या करते हैं, सूर्य प्रकाश की को यूज करते हुए सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं, प्रकाश संश्लेषण करते हैं और अपना भोजन या फूड खुद बनाते हैं। इसलिए सभी हरे पौधों को उत्पादक या प्रोड्यूसर या ऑटोट्रॉफ स्वपोषी कह दिया जाता है। तो ये जो स्वपोषी कहा जा रहा है, तो बेसिकली यहाँ पे देखिए जो सनलाइट है आपका यूज कर रहा है, तो ये सनलाइट में लाइफ होती है क्या नहीं होती? पानी भी यूज कर रहा है पौधा, पानी में लाइफ होती क्या नहीं होती, है ना। क्लोरोफिल इसके पत्ती के, पौधे के पत्ती में मौजूद है। तो सूर्य, उसके बाद देखते हैं carbon dioxide ऊपर से क्या है, ये इसमें भी लाइफ नहीं होती। तो देखो इनमें जो लाइफ नहीं होती, पानी, carbon dioxide, सूर्य प्रकाश, तो इनको क्या कहेंगे, अजैविक कारक कहेंगे, एबायोटिक फैक्टर कहेंगे। इसके कारण ये पौधा भोजन बनाया, भोजन बनाने के बाद ये पौधा ग्रो किया, थोड़ा सा बड़ा हुआ तो उसे कौन खाने लगी, बकरी। तो उत्पादक को खाने वाला क्या होता है, प्राथमिक उपभोक्ता, प्राइमरी कंज्यूमर होता है। ये हमेशा ही क्या होता है, शाकाहारी होगा। प्राथमिक उपभोक्ता ऑलवेज हर्बीवोर्स होगा, हमेशा शाकाहारी होगा, याद रखिएगा। और जो हरे पौधे होते हैं ये हमेशा खुद अपना भोजन बनाएंगे, इसलिए स्वपोषी ऑटोट्रॉफ्स कहलाएंगे। अच्छा, यहां पे समझिए कि दोनों के बीच में इंटरमीडिएट का काम कौन कर रहा है। तो यहाँ पे अजैविक कारक है, इसमें जैविक कारक, भाई पौधों में भी तो लाइफ होती है, एनिमल में भी लाइफ होती है, ठीक है, ये बात आपको पता होना चाहिए। तो हरे पौधे क्या हैं, यहाँ पे दोनों बीच चीजों को जोड़ने का काम कर रहे हैं, अजैविक और जैविक चीजों को। तो ये क्या है, ये तो उत्पादक है, तो इसका आंसर क्या होना चाहिए, इंटरमीडिएट या माध्यम का दोनों का जोड़ने का काम कौन कर रहा है, यहाँ पे उत्पादक कर रहा है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, उत्पादक यानी प्रोड्यूसर। ठीक है, इस बात को ध्यान रखना है। तो ये हमेशा शाकाहारी होता है, ये स्वपोषी होता है, शाकाहारी को खाने वाला मांसाहारी होता है। और जो टॉप कंज्यूमर को कैसे पहचानेंगे, टॉप कंज्यूमर को हमेशा ये पहचानेंगे उसे कोई नहीं खाता। जैसे कि टॉप कंज्यूमर का एग्जाम्पल क्या होता है, और ये ओमनीवोर्स भी हो सकते हैं, मांसाहारी भी हो सकते हैं, लेकिन इसे कोई नहीं खाता, इसमें याद रख लेना। ठीक है, तो जैसे कि हम बात कर रहे हैं कि टॉप कंज्यूमर क्या होगा, इसे कोई नहीं खाता, तो जैसे टाइगर हो गया, बाघ हो गया, लायन यानी शेर हो गया, वैसे ही देखते हैं आप ह्यूमन बीइंग हो गया, मनुष्य हो गया, बाज हो गया, मोर हो गया, ये सब क्या है, आपके टॉप कंज्यूमर या शीर्ष उपभोक्ता कहलाते हैं। क्लियर हो गया? तो इस प्रकार इस कंसेप्ट को आपको ध्यान रखना है। और ऊर्जा का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है, किसे कहा जाता है, उत्पादक को कहा जाता है, याद रखिएगा। ठीक है, तो ऊर्जा का प्रवेश द्वार क्योंकि यहां से ऊर्जा प्रवेश करती है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करेंगे तो लास्ट क्वेश्चन है, आई थिंक नाइन्थ क्वेश्चन है। चलो नाइन क्वेश्चन में देखते हैं ऊर्जा के पिरामिड क्या होते हैं। ऊर्जा के पिरामिड क्या होते हैं, हमेशा उल्टे, हमेशा सीधे, अधिकांशतः सीधे, उल्टा सीधा दोनों, है ना, पिरामिड ऑफ energy. देखो पिरामिड तो तीन प्रकार का होता है। इकोसिस्टम में जो फूड चेन, खाद्य श्रृंखला बनती है ना, जैसे अभी हमने देखा हरे पौधे, बकरी और लोमड़ी और शेर का देखा, तो हर प्रत्येक जीव क्या दूसरे पर निर्भर है, एक्सेप्ट प्लांट। प्लांट क्या खुद अपना भोजन बना रहा है और अजैविक चीज़ों पर निर्भर था। लेकिन हम क्या करते हैं कि ये जो खाद्य श्रृंखलाएं बनती हैं इनको हम पिरामिड के आधार पर रिप्रेजेंट करते हैं। चार्ल्स एल्टन नाम के एक साइंटिस्ट ने तीन प्रकार का पिरामिड बताया है। तो पिरामिड तीन प्रकार के होते हैं, एक है संख्या का पिरामिड, पिरामिड ऑफ नंबर, दूसरा होता है आपका जैव भार का पिरामिड, या फिर हम कहते हैं इसे बायोमास का पिरामिड, बायोमास का पिरामिड, ठीक है, और तीसरा हम कहते हैं उसे कहते हैं ऊर्जा का पिरामिड। तो ऊर्जा का पिरामिड जब भी दिखे तो ऊर्जा का पिरामिड ऑलवेज क्या होता है, सीधा होता है। पिरामिड कैसे होते हैं, उसका आकार अगर देखा जाए तो ये सीधा पिरामिड है, है ना, और उल्टा पिरामिड कह देता तो मैं ऐसे बनाता, ठीक है। पिरामिड की खास बात क्या है, हमेशा यहाँ पे जो फूड चेन के जो अलग-अलग ट्रॉफिक लेवल होते हैं, पोषण स्तर होता है, जैसे हमने टी वन कहा था, टी टू कहा था, टी थ्री कहा था, टी फोर हम कह सकते हैं, टी फाइव भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि हमेशा बेस में किसे रखा जाता है, उत्पादक को रखा जाता है। उत्पादक कौन होते हैं, सभी हरे पौधे उत्पादक या प्रोड्यूसर कहलाते हैं। अब यहाँ पे हमने कहा था ऊर्जा का प्रवेश द्वार किसे कहते हैं, उत्पादक को कहते हैं। तो स-, मान लो हंड्रेड परसेंट energy इसने क्या किया, बनाया, कंज्यूम किया, मतलब इसने क्या किया, स-, फोटोसिंथेसिस करने के बाद हंड्रेड परसेंट energy मान लो टी वन में है, तो इसका केवल दस प्रतिशत ही अगले स्तर पर जा पाता है। तो सौ का दस प्रतिशत कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। दस का दस प्रतिशत कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। उसके बाद वन का दस टेन परसेंट कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट वन हो जाएगा। इसका ten percent zero point zero one हो जाएगा। तो प्रत्येक चरण में देख रहे हो इस प्रकार इसकी वैल्यू क्या हो रही, कम हो रही, इस प्रकार श्रिंक हो रही है। तो श्रिंक होने के कारण हम देख रहे हैं कि पिरामिड सीधा बन रहा है। अगर ये श्रिंक नहीं होता तो पिरामिड जो है उल्टा बनता, ठीक है। तो फिलहाल हमको जो क्वेश्चंस के हिसाब से जो रिक्वायरमेंट है, तो ऊर्जा के पिरामिड हमेशा सीधे बनते हैं, ये बात आपको ध्यान रखनी है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करें। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, पारिस्थितिक तंत्र में उच्चतम ऊर्जा स्तर किस स्तर पर संचित होती है? तो चलो इसे बिना मिटाए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। उत्पादक है, शाकाहारी, मांसाहारी या सर्वाहारी। उच्चतम ऊर्जा किसमें है भाई बताओ? हंड्रेड परसेंट energy इसमें है तो यहाँ पे उच्चतम ऊर्जा है, यहाँ पहुंचते पहुंचते तो जीरो पॉइंट जीरो वन हो गया, हंड्रेड की वैल्यू इतनी कम हो गई, तो किसमें सबसे ज्यादा हो गया? उच्चतम ऊर्जा स्तर पोषण किसमें हो जाएगा? आपके उत्पादक यानी प्रोड्यूसर में सबसे ज्यादा हो जाएगा। फिर शाकाहारी, तो टी टू शाकाहारी होता है, प्राथमिक उपभोक्ता टी टू को कहते हैं, है ना। तो उत्पादक को खाने वाला शाकाहारी है, जैसे बकरी, गाय वगैरह, है ना, टिड्डा वगैरह। तो ये बात ध्यान रखना है। तो इसमें क्या है, सबसे ज्यादा क्या है आपका उत्पादक में होगा। उसके बाद क्या है, सेकंड हाईएस्ट किसका होगा, शाकाहारी का होगा। थर्ड हाईएस्ट मांसाहारी और सर्वाहारी में सबसे कम होगा। ये बात याद रखना है ना। ऊर्जा किस पोषण स्तर पर होती, कम होती है, अधिक होती है, तो सबसे कम होगी जो सबसे लास्ट में होगा, और सबसे ज़्यादा होगी तो वो क्या है आपका स्टार्टिंग वाला होगा, यानी कि उत्पादक होगा। क्लियर हो गया? तो ये है आपका क्वेश्चन। चलो अब हम मूव करते हैं technology सेक्शन की ओर। तो technology सेक्शन में भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अभी डील करते हैं जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो चलो पहला क्वेश्चन देख रही, देखेंगे यहाँ पे, नाभिकीय ऊर्जा कार्यक्रम के प्रथम स्वप्न दृष्टा कहे जाते हैं। The first visionary of nuclear energy programme is called.
क्या क्या ऑप्शंस हैं यहाँ पे देखिए, विक्रम साराभाई, होमी जहांगीर भाभा, सत्येंद्र नाथ बोस, मेघनाथ साहा। चारों के चारों एक जो है एमिनेंट पर्सनालिटी है, बहुत बड़े बड़े पर्सनालिटी हैं, चारों के चारों साइंटिस्ट हैं। नाभिकीय ऊर्जा की बात जब भी की जाएगी तो भारत को आज़ादी नहीं मिली थी उसके पहले से ही डॉक्टर भाभा प्रयासरत थे कि भारत में न्यूक्लियर सेक्टर में, नाभिकीय सेक्टर में क्या रिसर्च हो। और Tata group, Tata group plus Bhabha दोनों के संयुक्त इनिशिएटिव के कारण हमने देखा कि यहाँ पे नाभिकीय ऊर्जा के क्षेत्र में भारत ने सबसे पहले रिसर्च करना चालू कर दिया। Tata institute of fundamental research की स्थापना इसलिए 1945 में हुई थी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा। इन्होंने देखा कि भारत में रेडियो एक्टिव एलिमेंट यानी कि नाभिकीय या कह सकते हैं कि रेडियो एक्टिव तत्व जो है इसकी मात्रा ज़्यादा है, खासकर थोरियम, जैसे थोरियम, यूरेनियम, प्लूटोनियम वगैरह क्या रेडियो एक्टिव तत्व हैं। जो रेडियो एक्टिव तत्व उसे कहते हैं जो रेडिएशन निकालते हैं, अल्फा बीटा गामा टाइप के रेडिएशन। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। क्लियर हो गया? तो ये आपका बी इज राइट आंसर। बाकी दिए गए ऑप्शन में विक्रम साराभाई सर, इनको कहा जाता है भारत में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के जनक। भाभा साहब क्या है? नाभिकीय प्रौद्योगिकी या हम कहते हैं न्यूक्लियर जो है energy प्रोग्राम के या न्यूक्लियर technology के जनक कौन है, फादर कौन है? होमी जहांगीर भाभा। और विक्रम साराभाई सर जो है वो है आपके स्पेस technology के फादर। एस एन बोस साहब, बोस साहब जो है अभी बहुत फेमस है। अल्बर्ट आइंस्टीन के साथ इन्होंने बोस आइंस्टीन जो है स्टैटिस्टिक्स जो है थ्योरी दिया था, ये भी साइंटिस्ट है। मेघनाथ साहा सर भी बड़े साइंटिस्ट हैं। चलो आगे मूव करते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे ये दिया हुआ है कि तेजस क्या है। तेजस क्या है यहाँ पूछा गया है। तो भारत में निर्मित प्रथम लड़ाकू विमान, एयर टू एयर मार करने वाले मिसाइल, रिमोट चालित जो है विमान है, सबसे तेज गति से उड़ने वाला विमान है। तेजस इज वेरी फेमस, भारत में निर्मित प्रथम लड़ाकू विमान, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखना है ना। फर्स्ट फाइटर जेट जो है ऑफ इंडिया हम कह सकते हैं, एयरक्राफ्ट है कह सकते हैं। तो तेजस के बारे में याद रखना, ये बहुत ही लाइट वेट होता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत हाई एक्यूरेसी वाला क्या है आपका लड़ाकू विमान है। तो A is the right answer. ठीक है, चलो नेक्स्ट चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Now supersonic cruise missile BrahMos किन दो देशों से के सहयोग से विकसित की गई है? तो ब्रह्मोस जो विकसित की गई है भारत और जर्मनी, नहीं जर्मनी, जर्मन technology बहुत एडवांस जरूर है, लेकिन हमने क्रूज ब्रह्मोस मिसाइल उसे नहीं लिया था। तो ब्रह्मोस मिसाइल सबसे पहले याद रखना ये क्रूज मिसाइल है, सुपरसोनिक स्पीड वाली। ठीक है, फ्रांस नहीं, फ्रांस से हमने तो राफाल खरीदा है। ठीक है, राफाल जो है खरीदा है वो लड़ाकू विमान है, यहाँ पे मिसाइल की बात की जा रही है। ठीक है, तो यहाँ पे ब्रह्मोस भारत और रूस के संयुक्त प्रयास से ये बना है, जिसमें हम देखते हैं भारत की ब्रह्मपुत्र रिवर और रूस की मस्कवा रिवर। ठीक है, ब्रह्मपुत्र और दूसरा देखते हैं मस्कवा, दोनों के संयुक्त नाम, वहां की रिवर और यहाँ की रिवर, दोनों को मिला के क्या बन गया था? ब्रह्मोस वर्ड बन गया था, जो भारत का सबसे पावरफुल क्रूज मिसाइल है। ठीक है, क्रूज मिसाइल, बैलिस्टिक मिसाइल आप ऑलरेडी पढ़ रखे हैं, तो ठीक है, तो क्रूज मिसाइल है ये, सबसे याद रखना। ब्रह्मोस मिसाइल के कारण चाइना हमसे डरता है, ये बात ध्यान रखिएगा, क्योंकि बहुत पावरफुल है और रशिया से हमने, रशिया और भारत के संयुक्त प्रयास से ये बना था। नाउ अब हम ब्रह्मोस का जो एडवांस वर्जन आप हाइपरसोनिक बनाने का भी प्रयास कर रहे हैं, ठीक है, वो क्या है? सुपरसोनिक मिसाइल है हमारे पास। चलिए, तीन प्रकार की मिसाइल होती हैं, सबसोनिक, सुपरसोनिक और हाइपरसोनिक। ठीक है, तो हाइपरसोनिक सबसे फास्ट होते हैं और सबसोनिक जो होते हैं सबसे कम होते हैं, एक मैक से कम हो तो उसे सबसोनिक कहेंगे, है ना, दो से तीन मैक हो तो उसे क्या सुपरसोनिक कहेंगे, और हाइपरसोनिक जो है पाँच मैक से ज़्यादा होगा। मैक मतलब ध्वनि की गति के साथ उसे कंपेयर किया जाता है। ठीक, चलो, अंतरिक्ष कार्यक्रम के पिता के रूप में जाना जाता है, अभी थोड़ी देर पहले ही हमने पढ़ा, डॉक्टर विक्रम साराभाई साहब सर को क्या कहा जाता है? Father of space technology in India कहा जाता है। इन, इन्होंने सबसे पहले 1962 में क्या अंतरिक्ष समिति बनवाई थी, उसके भी अध्यक्ष थे। उसके बाद देखते हैं इसरो का गठन हुआ, कब हुआ था? 15 अगस्त 1969 को हुआ था। ठीक है, तो इसरो के योगदान में, इसके फाउंडेशन में सबसे बड़ा योगदान है या अंतरिक्ष सेक्टर में योगदान है डॉक्टर विक्रम साराभाई सर का, इसलिए इनको फादर ऑफ स्पेस technology कहा जाता है। तो A is the right answer. Next question की ओर मूव करें। अगला क्वेश्चन है, श्रीहरिकोटा रॉकेट लॉन्चिंग सेंटर किस प्रदेश में स्थित है? ठीक है, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु या केरला। देखो, भारत में रॉकेट लॉन्चिंग कहाँ कहाँ किया जाता है आप पहले समझ लीजिए। तीन ही मुख्यतः जगह है। सबसे पहले जो स्टार्ट किया गया था थुम्बा में स्टार्ट किया गया था, ठीक है, शुरुआती दौर में। थुम्बा कहाँ? केरल के तिरुवनंतपुरम के पास है। उसके बाद जो है सबसे बड़ी जो है, अब उसके बाद हम देखते हैं श्रीहरिकोटा। श्रीहरिकोटा जो है आपका भारत का सबसे बड़ा रॉकेट लॉन्चिंग स्टेशन है और 99.99% जो है लॉन्चिंग अभी यहीं से होती है। ये कहाँ पे है? पुलिकट लेक है आंध्र प्रदेश में और उसी झील के पास में स्थित है। कौन सा? श्रीहरिकोटा, जहाँ पे जितने बड़े-बड़े क्या है सैटेलाइट जो है छोड़े जाते हैं, तो पूरे सैटेलाइट जो है या रॉकेट जो छोड़े जाएंगे आप ये कहाँ से छोड़े जाते हैं? श्रीहरिकोटा से छोड़े जाते हैं। तीसरा एक और बन रहा है, तूतीकोरिन का नाम जानते होंगे। तूतीकोरिन का नया नाम क्या है? थूथुकोड़ी है। तो ये भी एक बन रहा है नया लॉन्चिंग सेंटर। ठीक है, तो फिलहाल श्रीहरिकोटा कई बार घुमा के पूछे, पूछा जाएगा, तो इसे हम कहते हैं एस एच ए आर भी कहते हैं, श्रीहरिकोटा हाई एल्टीट्यूड रेंज, ठीक है। सार केंद्र कहाँ है कहा जाएगा तो भी आपको कहाँ लिखा जाएगा, आपका आंध्र प्रदेश ही कहा जाएगा, श्रीहरिकोटा ही है वो, ठीक है। तो श्रीहरिकोटा हाई एल्टीट्यूड रेंज। अब क्या है, एक साइंटिस्ट थे, उनका नाम था सतीश धवन सर। तो सतीश धवन सर को समर्पित करते हुए अब उसका पूरा नाम क्या कर दिया गया है, एस डी एस सी सार कह दिया गया है। तो एस डी एस सी का full form Satish Dhawan space centre है ना। तो सतीश धवन क्या स्पेस सेंटर क्या है, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र और श्रीहरिकोटा हाई एल्टीट्यूड रेंज। तो एस डी एस सी सार भी कहा जाएगा तो श्रीहरिकोटा, केवल सार कहा तो भी श्रीहरिकोटा, और रॉकेट लॉन्चिंग स्टेशन हो तो भी श्रीहरिकोटा, ठीक है। ये बात ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। इसरो के वर्तमान चेयरमैन कौन हैं? के सिवन साहब रिसेंटली रिटायर हुए हैं, उसके बाद उसके पहले देखते हैं के राधाकृष्णन सर भी थे, है ना। सब के सब क्या है, इसरो के जो है चेयरमैन रह चुके हैं। अभी वर्तमान में कहा जाए 2022 अभी जुलाई मंथ का चल रहा है, तो इसमें कहा जाएगा 10वें नंबर के चेयरमैन हैं एस सोमनाथ साहब, और इन्हीं के नेतृत्व में भारत में गगनयान छोड़ा जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं एस सोमनाथ साहब क्या है, वर्तमान में इसरो के चेयरमैन हैं। इसरो जानते हैं, इसरो का फुल फॉर्म क्या है? इसरो का फुल फॉर्म अगर हम देखते हैं तो ये क्या है, आप देख रहे हैं that is Indian Space Research Organisation, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे मिसाइल अस्त्र है। अस्त्र मिसाइल क्या है? Surface to surface, surface to air, air to air, या यहाँ पे ऑप्शंस ये गलत प्रिंट हो गया है, ये है आपका जल से, जल से सतह की ओर, ठीक है, ये आपका दिया हुआ है, ठीक है, ये टाइपिंग मिस्टेक है, इग्नोर इट। चलो, तो मिसाइल अस्त्र मिसाइल है कहा गया है। तो अस्त्र और शस्त्र में अंतर आप जानते हैं। जैसे तलवार है, आप हाथ से ऐसे आप लड़ाई करते हैं तो हाथों से वो क्या है, डिटैच नहीं होता और उसके साथ वो लड़ाई करते हैं तो वो होता है आपका शस्त्र होता है। और अस्त्र जैसे होता है, जैसे कि आप त्रिशूल फेंक के मारते हैं, और चक्र, सुदर्शन चक्र ऐसे क्या है, वो कहना चाहिए वो ट्रेवल करके जाता है, तो आपके हाथ से वो डिटैच होके जा रहा है, उसे हम कहते हैं, कहते हैं अस्त्र कहते हैं, ठीक है। वैदिक काल में, में भी ये, ये चीज़ें पढ़ते हैं, अस्त्र और शस्त्र में अंतर। तो फिलहाल आपको यहाँ पे समझना है अस्त्र मिसाइल क्या है। तो अस्त्र मिसाइल भी वास्तव में क्या होना चाहिए, इस प्रकार ट्रेवल करके जाता है। तो ट्रेवल करके जाता है तो यहाँ पे वो क्या है, एयर टू एयर मिसाइल है, एयर टू एयर मिसाइल है।
हवा से हवा मिसाइल है। चलो मैं आपको आज मिसाइल का कंसेप्ट ही क्लियर कर देता हूं। देखो, पांच महत्वपूर्ण मिसाइल बनाए गए थे IGMDP integrated missile development programme के तहत डॉक्टर कलाम के नेतृत्व में, है ना। इंटीग्रेटेड गाइडेड मिसाइल विकास कार्यक्रम के अंतर्गत पांच प्रमुख मिसाइल बनाए गए थे। इन पांचों को मैं बता देता हूं ताकि आपको कंफ्यूजन हमेशा क्लियर होगा। पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, नाग और उसके बाद देखते हैं आकाश। ठीक है, पिछली क्लास में ये तो बताया था, लेकिन मैं एयर टू एयर है या सरफेस टू एयर है ये कंसेप्ट आपको क्लियर करा रहा हूं। तो आईजीएमडीपी में हम देखते हैं पांच मिसाइल बनाए गए थे मुख्यतः। भारत का जो प्रथम मिसाइल पृथ्वी को कहा जाता है, और पृथ्वी मिसाइल, पृथ्वी का सिनोनिम या समानार्थी क्या होता है? धरती या भूमि हम कह सकते हैं। तो इसलिए हम कहेंगे एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक जाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? ट्रैवल करना पड़ेगा। जमीन से जमीन में ही चल के आएंगे तो इसे हम कहेंगे सरफेस टू सरफेस। समझ में आया भाई? पृथ्वी का मतलब जमीन याद रख लेना, और जमीन में एक बिंदु से दूसरे बिंदु जाने के लिए आप पैदल ही चल के जाएंगे या ट्रैवल करके जाएंगे तो उसके कांटेक्ट में ही रहेंगे, तो सरफेस टू सरफेस मिसाइल। उसके बाद देखते हैं अग्नि मिसाइल। अग्नि मिसाइल भी कहा जाए, जैसे यहाँ आप आग जलाओ तो आग बिल्कुल यहाँ पे मान लो लकड़ी रखे आप, आग जल रही है तो आग जो है कभी भी जमीन से डिटैच नहीं होती, भले वो हवा में जल रही होती लेकिन जमीन से क्या होती है, वो हमेशा कांटेक्ट में ही बने रहती है। तो ये भी क्या कहेंगे, सरफेस टू सरफेस ही है, ठीक है, सतह से सतह ही है। त्रिशूल, तो इसे हम फेंक के मारते हैं, तो ऐसे करके आपने सीधा अटैक किया तो पहले आप सरफेस में हैं, आपका दुश्मन क्या है, एयर में है, तो सरफेस टू एयर, क्योंकि हम फेंक के मार रहे हैं, ठीक है, वो क्या है, एक प्रकार का अस्त्र है। क्लियर हो गया? तो ये क्या है आपका त्रिशूल सरफेस टू एयर है। उसके बाद देखते हैं नाग। नाग क्या है, एक एंटी टैंक मिसाइल है। टैंक आ रहा है और एंटी टैंक मिसाइल है, टैंक के अगेंस्ट में काम करने वाली मिसाइल है। और उसके बाद देखते हैं आकाश। तो आकाश क्या है, सरफेस टू एयर मिसाइल है, ठीक है, आप याद रखना, नीचे से आप आकाश की ओर देखते हैं तो सरफेस टू एयर, इस प्रकार लॉजिक लगा लेना। तो ये बात क्लियर हो गया, पृथ्वी सरफेस टू सरफेस, जो अग्नि जो है सरफेस टू सरफेस, त्रिशूल देखते हैं तो सरफेस टू एयर, सतह से हवा, और उसके बाद देखते हैं नाग एंटी टैंक मिसाइल है, आकाश जो है सरफेस टू एयर मिसाइल है। इस प्रकार आपको याद रखनी है, ये है आपका बेसिकली मिसाइल को याद रखने का तरीका। अस्त्र मिसाइल है तो यहाँ पे एयर टू एयर मिसाइल है, है ना, ये अपने आप में एक अलग ही मिसाइल है, ये पांचों मिसाइल से अलग क्या है, अस्त्र मिसाइल है, ठीक है। ये बातों को आपको ध्यान रखना है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन के बाद एट, हेलिना क्या है? तो हेलिना क्या है यहाँ पे देखा गया है, एक पनडुब्बी है, एंटी टैंक मिसाइल है, समुद्री तूफान का नाम एक शिपयार्ड है। तो आपको अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया नाग मिसाइल एनएजी।
तो नाग मिसाइल क्या है भाई? ये एक क्या है? एंटी टैंक मिसाइल है। तो एंटी टैंक मिसाइल है नाग। तो नाग का जो एडवांस वर्जन है वो क्या क्या है बता दे रहा हूं। नाग का जो है एडवांस वर्जन है, इससे रिलेटेड तीन नाम आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो एक नाम है यहाँ पे सीधा सीधा लिखो, पहला है हेलीना। हेलीना तो नाग का ही एडवांस रूप है। हेली का मतलब हेलीकॉप्टर, ना का मतलब नाग। हेलीकॉप्टर से लॉन्च किया जाने वाला नाग मिसाइल, मतलब नाग का एडवांस मिसाइल है, अत्याधुनिक प्रकार की मिसाइल है। तो ये क्या है जाएगा, एक एंटी टैंक मिसाइल है। जब नाग ही एंटी टैंक मिसाइल है, उसका वर्जन है, तो ये भी क्या एंटी टैंक ही होगा। तो ये बात ध्यान रखना है। अच्छा, दूसरा ध्रुवास्त्र। ध्रुवास्त्र क्या है कहा जाएगा, तो ये भी क्या है, नाग का एक एडवांस प्रकार का ही वर्जन है, मिसाइल है, ठीक है। तो नाग मिसाइल क्या है, Nag missile anti tank missile है। और हेलीकॉप्टर क्या है से लॉन्च किया जाने वाला नाग मिसाइल को हेलीना कहते हैं, इसे आर्मी यूज करती है। और ध्रुवास्त्र मिसाइल क्या है, ये भी क्या है, नाग का एडवांस फॉर्म है, इसे क्या है, एयरफोर्स यूज करती है, ठीक है। इस बात को अंतर समझ में आया। इनका रेंज बहुत ज्यादा नहीं होता नाग मिसाइल का, इस कारण क्या है, इसको कैरी करने के लिए एक और नाम होता है नामिका। तो नामिका क्या है कहा जाए तो देखो ना, नामिका, नाग मिसाइल करियर। तो ये क्या है, नामिका क्या है कहा जाएगा, तो नाग मिसाइल को कैरी करके ले जाने वाला एक वाहक। तो नामिका, ध्रुवास्त्र, हेलिना, आई थिंक सभी को आपको क्लियर हो गया। तो ये है आपका बेसिकली अबाउट द हेलिना। तो हेलिना क्या है, एक एंटी टैंक मिसाइल है। ध्रुवास्त्र कहा जाए तो भी एंटी टैंक मिसाइल है, ठीक है, बस याद रखना। इनमें ये बात है कि जैसे हेलिना, हम नाग को क्या सीधा सीधा हम ऊपर से अटैक नहीं कर सकते थे, लेकिन हेलिना को हम हेलीकॉप्टर से कर सकते हैं, ध्रुवास्त्र को भी हम एयर से कर सकते हैं। क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देख रहे हैं, गगनयान का संबंध है। Gaganyaan very very important for your examination. इसका संबंध क्या है, the maiden attempt to the space. Bharat का पहला अपना अंतरिक्ष क्या है, उड़ान है, मानव उड़ान है। पहला भारत में अंतरिक्ष में पहली बार हम अंतरिक्ष में जा रहे हैं और इससे रिलेटेड फैक्ट आप याद रखना। ये तीन चरणों में होने वाली है, ठीक है। तो ये नौवां का आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। तो तीन चरणों में होने वाली है। तो पहला जो दो चरण है ये क्या है, मानव रहित होगा और तीसरा मानव युक्त हो जाएगा। तो टू प्लस वन याद रखना, ये अनमैंड होगा, ये मानव युक्त होगा यानी मैंड होगा, ठीक है। इसके लिए क्या है, तीन अंतरिक्ष यात्री की ट्रेनिंग हो चुकी है। सहयोगी राष्ट्र कौन है, रूस है, ठीक है। और रूस की मदद से क्या है, हम तीन एस्ट्रोनॉट को यहाँ पे क्या है ट्रेनिंग दे रहे हैं। अभी लेटेस्ट स्पीच ऑफ, अ, जो है इसरो चेयरमैन के हिसाब से जो तीन ट्रेंड हुए हैं उसमें क्या है, दो को भेजा जाने वाला है, ठीक है। मतलब दो लोग जाएंगे, है ना। वैसे जाना तो ऐसा ही है कि टू अनमैंड होगा, एक मैंड होगा। तो पहले दो मिशन में क्या है, एक रोबोट यूज किया जाएगा, उसका नाम है व्योम मित्र। इसमें क्या है, बायोलॉजिकल सिस्टम फिट है, जिसमें देखा जाएगा कि पहले दो उड़ान के दौरान क्या है आपके बायोलॉजिकल यानी ऑर्गन्स पे क्या प्रभाव पड़ता है, वायुमंडलीय दाब पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो व्योम मित्र के अध्ययन करने के बाद फाइनली हम तीसरे अटेम्प्ट में जाएंगे, कहाँ, अंतरिक्ष में जाएंगे। और ये तीसरे अटेम्प्ट में जो जाएंगे, तीन अंतरिक्ष यात्री में दो जाने वाले हैं, according to latest speech of ISRO chairman. Clear हो गया? इसमें दो मेल हैं और एक फीमेल है। इतना लेवल तक भी आपको समझना होगा, क्योंकि पहली बार ये ऐतिहासिक जो है मिशन कर रहे हैं। इसके लिए क्या है, दस हजार करोड़ का जो है फंडिंग किया गया है, दस हजार करोड़, ठीक है, बहुत बड़ा बजट होता है। चलिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, बी। नाउ मूव करते हैं last question of today's session, again very very important. ये तो आपके पीएससी में पूछ भी चुका है, नाविक का पूर्ण रूप क्या है, फुल फॉर्म ऑफ नाविक क्या है भाई बताओ। इसे कहते हैं भारत का जीपीएस। जीपीएस समझते हैं, आपके मोबाइल में जीपीएस इनेबल्ड होता है, जिसमें आपकी लोकेशन पता चल जाती है। तो जैसे कि ये पृथ्वी है, पृथ्वी में जैसे हम देखते हैं क्या है, आ, ये क्या है, विषुवत रेखा है। विषुवत रेखा में हम देखते हैं भारत की स्थिति कहाँ पे है, हम देखते हैं कि इक्वेटर के ऊपर इस जगह में लगभग हम मोटा-मोटा कह सकते हैं। अब यूएसए कहाँ पे है, तो यूएसए क्या है, हमसे काफ़ी दूर है, तो उसकी एक सर्विस है ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम। तो ये क्या है, एक, एक यूएसए की technology है। ये सर्विसेज को हम यूज़ कर रहे हैं, जिसके कारण ऊपर क्या है, पृथ्वी के ऊपर सैटेलाइट है और भारत पे इस प्रकार नज़र रखी जा रही है, जिसके कारण हम कहते हैं आप कहाँ पे मौजूद हैं, आसानी से आपको पता चल जाएगा आपका जीपीएस लोकेशन के तहत। तो ऊपर सैटेलाइट है, यहाँ पे सैटेलाइट, यहाँ पे सैटेलाइट, इस प्रकार पूरे पृथ्वी को कवर करता है जीपीएस। तो हमने क्या किया, अब हम खुद का जीपीएस हम छोड़े, तो हम खुद का जीपीएस, तो जीपीएस तो यूएसए का है, तो हमने उसे नाम दिया नाविक। अब हमारे पृथ्वी, हमारे जो भारत के ऊपर हम सैटेलाइट तैनात कर दिए और भारत को क्या है, अपनी वास्तविक लोकेशन पता चल रही है कि कौन कहाँ पे जीपीएस सर्विस जैसे ले रहे थे, वैसे हम नाविक की सर्विसेज जो है हम ले रहे हैं। आने वाले समय में आपके मोबाइल में जीपीएस सर्विस ना होकर नाविक होने वाला है, ये बात याद रखिएगा, क्योंकि अब हमारा इंडिजिनस ये आपका क्या सर्विस है। क्लियर हो गया? तो अब जो पे, पे कर रहे थे हम, अ, जीपीएस technology के लिए, अब उसको पे नहीं करेंगे, अब हम खुद की सर्विसेज यूज करेंगे। तो इसका फुल फॉर्म है नेविगेशन विथ इंडियन कॉन्स्टिलेशन। ये याद रखना, navigation with Indian constellation, A is the right answer. I hope ये सभी बातें क्लियर हो गई। तो आज के सेशन में आपको किसी प्रकार का डाउट है तो कमेंट बॉक्स में पूछिए। मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। Thank you so much, have a nice day.